जै मातादी दोस्तो, कैसे हैं आप सबी? दोस्तो हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देए और पास में दिये गए बैल आईकन को प्रेस करना न भूलें दोस्तो बात कर रही हैं मिठुन राशी के साल 2020 प्रेम राशी फल के दोस्तो प्रेम राशी फल 2020 के अनुसार नया साल आपको रोमेंस के मामले में मिले जुले पर नाम लेकर आएगा मित्र इस्थान जो की चौथा इस्थान माना जाता है उसके स्वामी बुध और सप्तम भाव के स्वामी गुरू एक साथ आपकी राशी से सप्तम भाव में सूरिय, शनी और केतु के साथ विराजमान है पंचम भाव के स्वामी शुक्र वर्ष की शुरुआत में अश्टम भाव में बैठे हैं जिससे रोमेंटिक लाइफ में उतार चड़ाव देखने को आपको मिल सकते हैं इस साल आपको अपने पार्टनर की सेहत का ध्यान रखने की जरुरत होगी साल 2020 में आप जो भी निन्ने लेंगे वो फायदे मन साबित होंगे संभव है लाइफ पार्टनर को लेकर भी आपके मन में किसी तरह की दुविधा ना रहे दोस्तों आपकी राशी के स्वामी बुध साल 2020 की शुरुवात में सप्तम भाव में होने से आपकी राशी को पूरा सहयोग देंगे लेकिन शुकर के अस्टम भाव में होने से लाइफ पार्टनर की सेहत का आपको ध्यान रखना होगा इस समय अपने साथी के साथ आप समय व्यतीत करेंगे उनके प्रती अपना प्यार जता सकेंगे, अपने रिष्टे को और भी अधिक विश्वाश पून और मधुर बना सकेंगे हलाकि सप्तम भाव में ही बुद्ध गुरू, सूरिय केतु और शनी का एक साथ होना आपकी पर्सनल लाइफ में भावनात्मक रूप से आपको कभी-कभी बहुत जादा खुशी, तो कभी-कभी बहुत जादा टेंशन दे सकता है अपनी इगो पर कंट्रोल रखेंगे, तो आपकी लव-लाइफ थोड़ी ठीक रह सकती है इन पांच ग्रहों में केतु का सप्तम भाव में शामिल होना एविवाहित जातकों के लिए बहुत अच्छा साबित होगा जो जातक लंबे समय से अपने रिष्टों में किसी तरह की बाधा का सामना कर रहे थे शादी ब्याह नहीं हो पा रहा था जिनके विवाह की बात तो होती थी लेकिन रिष्टे नहीं टिक रहे थे उनके लिए इस साल अचानक से चटमंगनी पट ब्याह के योग बनेंगे साल 2020 के मई के महिनी में लगभग मध्य में गुरु वक्री हो जाएंगे जिससे आपके लिए नए द्वार खुल सकते हैं जो जातक अभी सिंगल है उन्हें अपना पार्टनर मिल सकता है जिन जातकों के रिष्टे की बात अभी अधूरी चल रही है उनके लिए विवा के योग बनेंगे हलांकि विवाहित जातकों को समभल कर रहने की जरूरत है विशेशकर जिन जातकों के पर्सनल रिलेशन्शिप अच्छे नहीं है उन्हें खासकर समभल कर रहने की जरूरत है जून के महीनी के अंत में गुरू वक्री अवस्था में ही धनूराशी में रहेंगे जिसके बाद कामकाजी कार्णों से जो जातक अपने पार्टनर से दूर हो गए थे वे एक दूसरे के नस्दीक आ सकते हैं बड़े बुज़ुर्गों और दोस्तों की मध्यस्था से आपसी मामलों को सुलजाने की ओर भी आपका कदम बढ़ेगा जिसके कारण सकरात्मक पर नाम आपको मिल सकते हैं साल 2020 के सितंबर महिने में ब्रसपती के मारगी होने से एविवाहित जातकों के लिए काफी अच्छा समय रहेगा इस समय घर में शैनाई की गून्च सुनाई दे सकती है शादी ब्याहा का योग बनेगा हाला कि यहां भी निर्ने आपको सोच समझ कर ही लेना होगा किसी तरह की जल्दबाजी दिखाने की कोशिश बिलकुल ना करें सितंबर के महिने में ही राहू और केतु का परिवर्तन होगा जिससे केतु आपकी सब्तम भाव से निकल कर छटे घर में प्रवेश करेंगे ये भी आपकी रोमेंटिक लाइफ के लिए शुब समय की शुरुवात कही जा सकती है तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूली धन्यवाद